जहां तक आपने क्वरोण वायरस की बात की कि अब बैठाता हूं अनुवआ बैठी आ ये हैं जहां तक आपने क्वरोणले मैं बहुत है कि बहुत से लोग इसे लेकर बहुत चिंता में है मैं समझता हूं इसमें आपकी और हमारी हम सब की सतर्ता बहुत महत्वपून है चाहे केंद्र सरकार हो या हमारी तमाम राज्य सरकारे हो या मुनिसिपालेटी हो ग्राम पंचायत हो सभी इस मामले को लेकर उचीत इंतजाम और देखरेक में जुड़े हुए है हमारे पास कुशल डॉक्टर और मेडिकल स्टाप भी है सौंसादन भी है और जागरुक आप जैसे अनेक नागरिक भी है हमें बस अपनी सावधानियों में कोई कमी नहीं आनी देनी चाहिए और ये भी समझ लेना चाहिए कि सावधानिया क्या है बड़ी बड़ी बाते नहीं है जी ये अलग-अलग माध्यों में से आपको साथ पता भी चलता होगा लेकिन हम सुनते हैं एक कान से दूसरे कान से निकाल देते हैं मैं फिर से एक बार जब आपने मुझे पूछा है तो मोका ले लेता हूँ और आपके माध्यम से देश के सभी नागरीकों के लिए वो सारी बाते मैं दोरा रहा हूँ और मैं कहता हूँ का आप भी याद रखिए और हर स्कूल में कॉलेज में सब जगा पे बताईए देखिए क्या करना है एक तो हमें बीना जरूरत के कहीं इकठा होने से बचना होगा और दूसरा हमें बार बार जितना हो सके अपने हाथ धोते रहना चाहिए और बराबर सफाई करनी चाहिए अपने चेहरे को अपने नाक और अपने मूँ को बार बार छूने की हमारी जो आदत है अब थोड़ा उस आदत को बदलना होगा जितना हो सके इस आदत को हमें कंट्रोल करना है और धूले हुए हाथों से ही अपने मूँ को टच करना चाहिए जानकारों का कहना ये है कि ये खांसते या छिंकते समय जो छीटे निकलते हैं सांस के साथ ऐसे छोटे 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 बिंदू निकलते दिखते भी नहीं है उसमें जो भी संपर्ग में आता है उसे ये फैलता है ऐसे में जिस भी चीज़ पर ये छीटे गिरते हैं उसमें ये वाइरस कई दिनों तक जिवित रह सकता है इसलिए बार बार साबुन से हाथ दोना बहुत जरूरी है एक और आदत हमें जरूर डालनी है अगर खांसी और छीख हमें आती है तो कोशिच यही करनी है कि दूसरों पर इसके छीटे न पड़े और जो कपड़ा या रुमाल हमने छीखने के समय इस्तिमाल किया होता है उसे भी दूसरों के संपर्ग में न आने दे साथियों जिन जिन लोगों को ये संक्रमन हुआ है उनको तो जरूरी निग्रानी में रखा ही जा रहा है पूरे वाच में रखा जाता है लेकिन अगर किसी साथि को शक होता है कि वो किसी संक्रमित साथि के संपर्ग में आया है तो उसको बहुत गवराने की जरूरत नहीं है अपने मूँ को मास्क से ढंक करके या किसी बड़े कपड़े से ढंक करके सबसे पहला काम करना चाहिए किसी ने किसी नदिदी की अस्पताल में चेक करवा लिजिए यह बहुत जरूरी है परिवार में जो बाकी लोग होते हैं उनको भी इन्फेक्शन होने की आशंका ज़्यादा होती है ऐसे में उनको भी जरूरी टेश करा लेने चाहिए ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए गलव्ज भी पहनने चाहिए और दूसरों से कुछ दूरी बना करके रहना चाहिए मास्क पहनना है या नहीं पहनना है इसे लेकर जानकारों की अलग-अलग राय है लेकिन ध्यान यही रखना है कि खांसते या च्षिंकते समय जो हवा निकलती है उसके चाहिए जो छोटे-छोटे बारिक ड्रॉप निकलते हैं ड्रॉपलेट्स वो दूसरों पर न जाएं वैसे मास्क पहनते समय भी एक चीज ध्यान रखनी है मास्क को एड्जेस करते हमारा हाथ बार-बार मुँवर को छूता है इससे बचाव की जगः इंफेक्शन फैलने की आशनका बढ़ जाती है साथ यो ऐसे समय में अफ्वाएं भी तेजी से फैलती हैं कोई कहता यह नहीं खाना है वो नहीं करना है कुछ लोग चार नहीं चीजी लेकर के आ जाएंगे कि यह खाने से कैरोना वाईरस से बचा जा सकता है ढीकना करने से बचा जा सकता है तो एपने डॉक्टर की सला से ही करें हम स्वायम डॉक्टर न बढ़ जाए और हां पूरी दुनिया आजकल नमस्ते के आदर डाल रही है अगर किसी कारण से हमने यह आदत छोड़ दी है तो हम भी हाथ मिलाने के बजाएं इस आदत को फिर से डालने का भी मैं समाता यह उत्तम